नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मिक्स उड़द दाल। ये इतनी बढ़िया लगती है, चाहे इसे चावल के साथ लो या रोटी के साथ, आपको मज़ा ही आ जाएगा। इसमें हम काली और सफ़ेद दोनों उड़द दाल को मिलाकर बनाएंगे। उसके लिए देखिए आपको एक कप काली उड़द दाल और एक कप सफ़ेद उड़द दाल चाहिए। दोनों को हमें एक बाउल में साथ में कर देना और अच्छे से मिला लेना है। ये जो मिक्स उड़द दाल है ना, बनाना बहुत ही आसान है और खाने में तो इतनी बढ़िया लगती है ना। और इसे दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेना। भिगोने की ज़रूरत, मैंने तो नहीं भिगोया, पर आप चाहे तो भिगो सकते हैं इसे। अब गैस को ऑन करके मैंने कुकर रख दिया है। ये दोनों उड़द दाल इसके अंदर डाल देंगे, साथ ही साथ एक गिलास पानी और नमक स्वाद के अनुसार अच्छे से एक बार इसे मिला ले और कुकर का ढक्कन देते हुए इसे लगभग तीन से चार विसल यानी कि तीन से चार सीटी आने तक पकाएं। जैसे ही पक जाए प्रेशर निकलने दे, उसके बाद ही ढक्कन को खोलें और आप देख सकते हैं दोनों तरीके की उड़द दाल अच्छे से पक गई है। अब यहाँ पर मैंने दूसरी साइड फिर से गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी है और ये जो मिक्स उड़द दाल हम सरसों के तेल में बनाएंगे। आप चाहे तो वेज मतलब कुकिंग ऑयल या फिर घी में भी बना सकते हैं। मैं सरसों के तेल में बना रही। जैसे ही गर्म हो जाए चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ छील कर इस तरह से बीच से काट कर डालें और दो हरी मिर्ची बीच से काट कर डालें। इसे हल्का सा भुनने के बाद दो प्याज इस तरह से कटे हुए डाल देने और इसे भी अच्छे से भूनना है। सरसों के तेल में इसका स्वाद इतना बढ़िया आता है, पर आप चाहे तो नॉर्मल कुकिंग ऑयल या फिर घी में इसे बना सकते हैं। पाँच से छः कड़ी पत्ते भी मैंने डाल दिए। प्याज को ज़्यादा लाल होने तक मत भूनना, बस दो मिनट तक भूनें। फिर आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। दाल को पकाते वक्त भी नमक डाला था, इसलिए अपने स्वाद के अनुसार ही डालें। मसालों को अच्छे से प्याज के अंदर मिला लीजिए और दो मिनट तक पका लें। दो मिनट के बाद देखें कुछ इस तरह से हो जाएगा। अब पकी हुई ये दोनों मिक्स उड़द दाल डाल देनी है और इसे अच्छे से मिलाते हुए एक मिनट तक ऐसे ही तड़के के अंदर हमें पकाना है। उसके बाद हम इसके अंदर पानी डालेंगे। तो लगभग एक मिनट हो चुका है, तो इसके अंदर हम डालेंगे एक गिलास पानी। टोटल ये मिक्स दाल बनाने में हमने दो गिलास पानी का इस्तेमाल किया। जो मीडियम स्टील के गिलास होते हैं ना, उससे ही पानी को अच्छे से दाल के अंदर डालने के बाद मिला लीजिए। धनिया के पत्ते डाल देने हैं और अब इसे आपको खुला ही पकाना है, ढककर नहीं। तकरीबन इसे छः से सात मिनट तक पकाना है। बीच बीच में इस तरह से मिलाते रहना और इसे अच्छे से पका लेना। ये मिक्स उड़द दाल बनाना बहुत ही आसान है और चावल या फिर रोटी रोटी के साथ इतनी लजीज लगती है ना। पाँच से छः मिनट हो गए हैं लगभग और ये बढ़िया सी मिक्स उड़द दाल बनकर तैयार है। जैसे ही अब ये ठंडी होगी ना तो ये और गाढ़ी हो जाती है, तो बस इस कंसिस्टेंसी पर तुरंत ही गैस को बंद कर लें। और मैं तो हमेशा ही इसे ऐसे भी खाती हूँ या कभी-कभी रोटी के साथ या कभी चावल के साथ, बहुत ही बढ़िया लगती है। ट्राई करना और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाए। Thank you for watching.